अयोध्या में श्री रामलला मंदिर में स्थापित होने वाली मूर्ति की विधिवत प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन किया जा रहा है। 500 वर्षों के संघर्षों में मंदिर के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले लोगों की आत्मा की शांति के लिए दीपदान का आयोजन किया जाएगा। 5 नवंबर को मंदिर समर्थक संगठनों के 45 प्राण के 200 प्रतिनिधि अयोध्या पहुंचेंगे। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने बताया कि कोई भी कार्यक्रम सार्वजनिक जगहों पर नहीं किया जाएगा। सभी कार्यक्रम मंदिरों में आयोजित किए जाएंगे। लोग उत्साह आनंद के साथ मंदिर में स्थापित देवता की मूर्ति की पूजा और अर्चना करेंगे। उन्होंने देश और दुनिया में रहने वाले भगवान राम के अनुयायियों से निवेदन किया है कि एक साथ अयोध्या ना आए, अलग अलग तिथियों पर आए, जिससे किसी असुविधा का सामना न करना पड़े।
1 जनवरी से 15 जनवरी तक कार्यकर्ता हर मंदिर और अधिक से अधिक घरों तक पहुंचने की कोशिश करेंगे और ये अक्षत अयोध्या का भगवान का प्रसाद मंदिर और घरों को दिया जाएगा। जिस किसी देवी अथवा देवता की प्रतिमा मंदिर में है उसी का भजन पूजन करो। मंदिर में कोई टेलीविजन लगाकर अयोध्या का दृश्य दिखाओ। दूरदर्शन और अन्य एजेंसियां जिसको सरकार अनुमति देगी वो रिकॉर्ड करेंगे और वो सब चैनल पर उपलब्ध किया जाएगा ताकि दुनिया के लोग भी देख सकें।